अफ्रेंज, मैं शेका श्रीवास्तरव शुशागत करती हूँ आपका अपने किशिन में bread की हम बहुत सारी dishes बनाते हैं bread उपमा बनाते हैं bread उत्पम बनाते हैं बहुत सारी चीज़ें बनती है bread की तो आज मैं बनाने जारी हूँ garlic bread जो की आजकल सभी बचों को और बड़ों को अच्छी लगती है तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं garlic bread बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिए हैं चार ब्रैड लिए हैं मैंने white bread हैं आप इसकी जग़ा brown भी bread ले सकते हैं 100 gram mozzarella cheese लिया है मैंने 2 बड़े चम्मच बटर लिया है 10 से 15 मैंने लस्टन की कलियां को बिल्कुल बारी बारी काट लिया है एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स एक छोटा चम्मच औरिगेन हो अब हम सबसे पहले पैन को गरम कर लिया हमने और इसमें मैं डाल देती हूं बटर बटर मैल्ट हो गया चार उतर फिसको फिला दिया तो हम bread को सेक लेंगे एक साइड से हमें bread को सेक ना है तो देखिए बिल्कुल सेम गैस पे हम bread को सेक रहे हैं तो एक बार देख लेते हैं चेक करके ये देखिए bread हमारी सेक गई है तो हम दोनों को निकाल लेंगे तो देखिए चारों ही bread को हमने एक साइड से सेक लिया है एक साइड से नहीं सेखा क्योंकि ये साइड अभी हम नीचे रखेंगे और फिर हम इसको गार्लिक ब्रेड बनाएंगे तो देखिए पैन को मैंने गैस पे रख दिया गैस पिलकुल सेम का रखी है इसमें हम मैं डाल देती हूं बटर और ये बटर के साथ-साथ ही मैं डाल दे जिससे इसमें बटर में और इसमें खुछभू आ जाएगी लस्ट की और अब हम इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे सबसे पहले मैंने एक सिखिवी ब्रेड ली और इसका ये सिखा हुआ वाला हिस्सा उपर करेंगे और उपर जो सिखिवा हिस्सा है इसमें ये जो बटर और यह लेस्टन का जो मैंने बनाया पेस, इसको चारो तरफ इसके फिला देंगे, यह दोनों चीज़े डालने के बाद, अब मैं चीज इसमें गिस देती हूँ, चारो तरफ ब्रेट के, चीज मैंने अच्छे से इसमें घिसके डाल दिया है, और अब यह ओरीगेनों डाल देते हैं, चेली फ्लेक्स भी डाल देते हैं, और ऐसे ही सारी ब्रेट को हम पनाते जाएंगे, तो देखिए, वही पैन मैंने यूज किया है, जिसमें लस्टन और बटर को मैंने फ्राई किय और अब मैं इसमें यह ब्रेट रख देती हूँ, और गैस बिल्कुल सेम रखनी है, और इसको मैं इससे धाग देती हूँ, तो देखिए, तीन मिनट हो गया है, और मैं चेक कर लेती हूँ अपनी ब्रेट को, तो देखिए, ब्रेट हमारी बिल्कुल अच्छे से त्यार हो और गैस को आफ कर देती हो मैं, चीज भी बिल्कुल मैल्ट हो गया, तो देखिए गार्लिक प्रेट हमारी बनके बिल्कुल त्यार है, तो आप भी इसको अपने घर पे बनाईए, सब को खेलाईए, और ऐसे ही नही नही रेसिपी देखते रहने के लिए, प्लीज हमें सब्सक कीजे, धन्यवाद